Hello everyone and once again welcome back to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, lead generation course के आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं किस तरीके से हम लोग एक कॉल कैंपेन सेटअप कर सकते हैं Facebook प्लेटफॉर्म की हेल्प से। सीधा सा कहने का मतलब यह है कि अगर हम चाहते हैं कि कोई पर्सन हमें कॉल करे एड्स के ऊपर क्लिक करने के बाद और वो एज अ लीड कंसीडर हो, तो इसको हम लोग किस तरीके से सेटअप कर सकते हैं। अब गाइस, कॉलिंग को और लीड को मैं इसलिए एक साथ समझाने की आपको कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि आज के टाइम में हमारे पास बहुत सारे ऐसे कॉल मैनेजमेंट के सॉफ्टवेयर्स अवेलेबल हैं, टूल्स अवेलेबल हैं, प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको बताऊँ तो नोलैरिटी जैसे टूल्स आज हमारे पास हैं जहाँ पर हम हमारी सेल्स टीम्स की जो कॉल्स हैं उनको रिकॉर्ड कर सकते हैं, आईवीआर सिस्टम जो है वो डिप्लॉय कर सकते हैं, प्रॉपर कॉल का मैनेजमेंट कर सकते हैं। तो it's not only about the leads management, it's not only about the normal CRMs. आज हमारे पास कॉल को ट्रैक करने के, कॉल के बेसिस पर लीड्स को एनालाइज करने के हमारे पास आज फुल फ्लेजेड सीआरएम्स जो हैं वो अवेलेबल हैं या सॉफ्टवेयर्स अवेलेबल हैं। फाइन, तो इसीलिए ये टॉपिक और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग सीधे मुद्दे की बात करेंगे कि किन किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है अगर हमें Facebook के थ्रू कॉल्स को कैप्चर करना है in the form of leads. Fine, तो यहाँ पर मैं आ जाता हूँ सीधे सीधे हमारे Facebook Ads अकाउंट के ऊपर और मैं क्रिएट के ऊपर क्लिक करूंगा। तो अगर हमें एक कॉल कैंपेन रन करना है तो उसके लिए मैं यहाँ पर चला जाता हूँ। आपके पास ट्रैफिक का ऑप्शन है और यहाँ पर आपके पास लीड्स का भी ऑप्शन है। तो मैं सीधे लीड्स के ऊपर चला जाऊंगा। अब देखो यहाँ पर आपको दिख रहा है लीड्स में भी आपको जो कॉल्स का ऑप्शन है वो यहाँ पर दिख रहा है। मैं कंटिन्यू करता हूँ इसको और कंटिन्यू करने के बाद अगर मैं आगे आ जाऊँ तो यहाँ पर आपको आपका जो कैंपेन का नेम है रखना है, जैसे मैं कॉल रख देता हूँ नॉर्मल, फाइन। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है, ठीक है, और यहाँ पर आप देख लो बाइंग टाइप ऑप्शन लगा हुआ है यहाँ पर, और जो हमारा कैंपेन ऑब्जेक्टिव है लीड्स है, यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है हमें। नेक्स्ट हम आगे आ जाएंगे और यहाँ पर हम हमारे एड सेट के ऊपर आ जाएंगे। फाइन, अब एड सेट के ऊपर हम जो लीड जनरेट करना चाहते हैं वो in the form of call हम जनरेट करना चाहते हैं, वो हम सेलेक्ट कर लेंगे। हमारा जो Facebook पेज है वो हम सेलेक्ट कर लेंगे। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग वो ये कि मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप कॉल एड्स रन कर रहे हैं Facebook के ऊपर तो आपको क्या करना है, आपको लाइफ टाइम बजट के ऊपर रन करना है। क्योंकि देखो जब कभी भी आप कॉल एड्स रन करते हैं और प्रॉपर आपके पास सेल्स टीम वगैरह है, तो अब सेल्स टीम आपकी रात में तो काम करने वाली नहीं है, तो ऐसे केस में कॉल एड्स के साथ साथ आपको एड जो शेड्यूलिंग है उसको भी रन करना पड़ेगा कि भाई मेरा जो एड है ना वो इस पर्टिकुलर टाइम से इस पर्टिकुलर टाइम के बीच में ही रन हो, ताकि उस पर्टिकुलर टाइम में अगर कोई कॉल करता है आपको तो आपकी जो सेल्स टीम है उस कॉल को ले सके। तो इसके पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हमें यहाँ पर जो एड शेड्यूलिंग है उसको अगर हमें एक्टिवेट करना है तो उसके लिए हमें यहाँ पर लाइफ टाइम बजट के ऊपर जाना पड़ेगा। डेली बजट में जैसे आपको पता है आप जो एड शेड्यूलिंग का ऑप्शन है उसको ट्रिगर नहीं कर सकते, उसके लिए आपको लाइफ टाइम बजट के ऊपर जाना पड़ेगा। मैं लाइफ टाइम बजट पे आ जाता हूँ। लेट से मैं अपना लाइफ टाइम बजट यहाँ पर रख देता हूँ थर्टी थाउजेंड और मेरी जो स्टार्ट डेट है वो फोर्थ दिसंबर से लेकर फोर्थ जनवरी तक, मतलब एक महीने के अंदर हम लोग तीस हज़ार रुपये जो है वो खर्च करना चाहते हैं। तो ऑन एन एवरेज ये एक हज़ार रुपये पर डे पड़ा। किसी दिन ये कम खर्च करेगा, किसी दिन ये ज़्यादा खर्च करेगा, बट ऑन एन एवरेज एक महीने के अंदर ये अप्रॉक्सीमेटली थर्टी थाउजेंड रुपीज़ जो है वो खर्च करने वाला है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आपको सात दिन के लिए, आठ दिन के लिए, दस दिन के लिए किसी कैंपेन को रन करना है तो उसी के हिसाब से आपका जो डेली बजट है उसके हिसाब से आप अपना लाइफ टाइम बजट को यहाँ पर कैलकुलेट कर लें, इसमें कोई बड़ी बात नहीं। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं दस दिन के लिए कोई कैंपेन रन करना चाह रहा हूँ तो मैं यहाँ पर इसको टेन थाउजेंड कर देता हूँ एक बार के लिए, ठीक है। अगर मेरा पर डे जो बजट है वो डेली बजट मेरा वन थाउजेंड है और यहाँ पर जो मैं डेट को चेंज करना है वो भी मैं कर दूंगा, जैसे चार दिसंबर से मैं चौदह दिसंबर तक इसको केवल रन करना चाहूँगा। तो इस हिसाब से थोड़ा सा आपको यहाँ पर समझना है कि लाइफ टाइम बजट आप कैलकुलेट करके कितना रखेंगे। फाइन। नाउ यहाँ पर जो मैं एड शेड्यूलिंग की बात करता हूँ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। अब लेट से मुझे मंडे टू फ्राइडे जो है वो एड्स रन करने हैं मॉर्निंग में, यहाँ पर मैं ले लेता हूँ नौ बजे से मंडे टू फ्राइडे मेरे को रन करने हैं शाम के सात बजे तक, ठीक है। ये छः सात आठ बजे तक भी अगर हम करना चाहें तो that we can also do. मैं अगर आठ बजे तक करना चाहूँ तो वो भी मैं कर सकता हूँ। फाइन। तो ये ऑप्शंस होते हैं बेसिकली हमारे पास कि हम यहाँ पर अपने हिसाब से अपने अकॉर्डिंग जो, जो भी हमें टाइम सेलेक्ट करना है वो हम सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर हमें इसको रिमूव करना है वापस हमें इसके ऊपर क्लिक करना पड़ेगा, ये हमारा रिमूव हो जाएगा। तो मैं रिकमेंड करूंगा अगर कॉल एड्स रन कर रहे हैं तो बिना एड शेड्यूल के ना रन करें, क्योंकि देखो सामने वाला पर्सन भी जो आपके एड्स को देखता है ना वो भी थोड़ा सा हेजिटेट करता है कि भाई रात के ग्यारह बज रहे हैं, इस वक्त कोई कॉल रिसीव करेगा या नहीं करेगा, और आपके जो इंप्रेशंस हैं वो ज़्यादा ज़्यादा होते जा रहे हैं, आपके इंप्रेशंस होते जा रहे हैं, आपको रिजल्ट्स मिल नहीं रहा है, तो जो कैंपेन की एक्चुअल लर्निंग है वो भी हैम्पर हो रही है। तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से हमें क्या ध्यान रखना है, हमें शेड्यूल के साथ जाना चाहिए, ठीक है। हाँ, थोड़े से लोग अनकंफर्टेबल होते हैं क्योंकि वो लाइफ टाइम बजट को पुट करने के जो है उनको हैबिट नहीं होती है। बाकी जो हमारी ऑडियंस टारगेटिंग उसमें कोई भी बदलाव नहीं आएगा, जिस भी तरीके की आपको ऑडियंस टारगेट करनी है वो आप कर सकते हैं। लेट से अगर आप अपनी कस्टम ऑडियंस टारगेट करना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हैं। लेट से अगर आप कोई कोल्ड ऑडियंस को टारगेट करना है तो वो भी आप डिटेल टारगेटिंग में जाकर उसको भी आप सेटअप कर सकते हैं। तो ऑडियंस टारगेटिंग में कोई फर्क नहीं आएगा, ठीक है। प्लेसमेंट्स आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लें यहाँ पर, राइट। उसके बाद मैं यहाँ पर नेक्स्ट पे आ जाता हूँ, ठीक है। या अगर पीछे अगर आप आएंगे तो एक और आपको ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देगा नीचे, मैं आपको अब दिखाता हूँ, ऑप्टिमाइजेशन फॉर एड डिलीवरी। ये यहाँ पर कॉल्स ही लगा रहेगा, मतलब आपका एड उन लोगों को दिखेगा जिनके ज़्यादा ज़्यादा चांसेस हैं कि वो कॉल्स करें। सर जी क्या इसकी कोई रिपोर्टिंग अलग टाइप की होती है? क्योंकि जब हम कन्वर्जन एड रन करते हैं तो हम कन्वर्जन्स को मेजर कर लेते हैं, जब हम ट्रैफिक एड्स रन करते हैं तो हम लैंडिंग पेज व्यूज़ को या लिंक क्लिक्स को मेजर कर लेते हैं, जब हम लीड्स इंस्टेंट फॉर्म वाले जो कैंपेन्स हैं उनको रन करते हैं तो वहाँ पर हमारे लिए जो हमारा अल्टीमेट मेजरमेंट, अ, जिस बेसिस पे हम लोग करते हैं वो हो जाती है हमारी लीड्स की कितनी नंबर ऑफ लीड्स आई और उसके लिए हमने कितने पैसे जो है वो दिए। बट सर जी कॉल्स, जो कॉल्स हैं क्या इनका कोई मेजरमेंट मेट्रिक है? यस, मेजरमेंट मेट्रिक है, अभी मैं उसकी भी बात करूंगा आपसे। तो यहां पर भी देखो वो चीज़ लिखी हुई है, will deliver your ads to try to get you most possible calls and report the number of times that the call button in the call confirmation dialog is clicked, ठीक है। तो जितनी बार भी वो कॉल कंफर्मेशन का जो बटन होता है उस पर क्लिक आएगी, it will be recorded as a phone click, ठीक है। तो फोन क्लिक एक मेट्रिक होती है जो बेसिकली आपको Facebook Ads के प्लेटफॉर्म के अंदर मिल जाएगी, तो वहां पर जो है वो चीज़ आप जो है उसको मेजर कर सकते हैं। फाइन, तो आई बिलीव ये चीज़ भी आपको क्लियर हो गई होगी, इसका मेजरमेंट भी पॉसिबल है। And the beauty of this ad is कि जैसे मुझे कोई ऐड दिखा और मैं उसके ऊपर क्लिक करता हूँ, जो कॉल टू एक्शन का बटन है, तो मैं जैसे ही क्लिक करूंगा वो डायलर के साथ ओपन हो जाता है। फाइन, तो ये एक बेहतरीन चीज़ है। तो मोबाइल के ऊपर ज़्यादा कॉल्स आने की आपकी प्रोबेबिलिटी हो जाती है, मोबाइल के ऊपर ही कॉल्स आएंगे बेसिकली आपको। नाउ मैं नेक्स्ट करता हूँ यहाँ पर, और यहाँ पर हमें हमारा जो क्रिएटिव है उसको सेलेक्ट करना है प्रॉपर। जैसे हम अपना Facebook पेज सेलेक्ट करते हैं, Instagram अकाउंट सेलेक्ट करते हैं, वैसे ही हम लोग सेलेक्ट करेंगे यहाँ पर, ठीक है। बट द पॉइंट इज कि यहाँ पर बस आपको जो फ़ोन नंबर है आपका वो यहाँ पर डालना है और वो कॉल नाउ का ये जो बटन है वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा, ठीक है। दैट्स इट, और आपको कुछ नहीं करना है। बाकी आपको जो एड ग्रुप्स वगैरह की मैंने स्ट्रक्चरिंग आपको पढ़ाई हुई है Facebook Ads के कोर्स वगैरह में, उसके बेसिक्स का आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि एड ग्रुप्स आपको किस तरीके से बनाने हैं, ऑडियंसेज आपको किस तरीके से बनानी है, क्रिएटिव आपको कौन सा रखना है, तो वो जो टेक्निकल पार्ट है वो देख लीजिएगा, ठीक है। उसके अलावा जो मैंने आपको बताया था कि कॉल से रिलेटेड क्या आपको कोई यहाँ पर मेट्रिक देखने को मिलती है, तो मैं यहाँ पर कॉल जो है वो सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। देख रहे हो आप एस्टिमेटेड कॉल कंफर्मेशन क्लिक्स, ये आपको यहाँ पर दिख रहा है। मैं एक बार यहाँ पर फ़ोन भी सेलेक्ट करता हूँ, देखो matrices to include phone number clicks, तो ये दो मैट्रिसेस आपको मिल जाती हैं यहाँ पर। एक होती है हमारी, ये देख रहे हो आप एस्टिमेटेड कॉल कंफर्मेशन क्लिक्स, तो इसके बेसिस पे आप ऑडिट कर सकते हैं, मतलब अपनी रिपोर्टिंग कर सकते हैं, और फोन नंबर क्लिक्स जो है उसके बेसिस पे आप अपनी रिपोर्टिंग जो है वो। दोस्तों आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा कि Facebook की हेल्प से किस तरीके से कॉल्स वाले कैंपेन्स सेटअप किए जा सकते हैं। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.